जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। 27 नवंबर 2023 बहुत ही महाजोग, बहुत ही बड़ा संजोग, इसे आपको बिल्कुल खोना नहीं है, बहुत बड़ा मौका है। एक सौ बावन सालों बाद ये जोग जो है वो बन रहा है। इसमें ब्रह्म जोग, इसमें महालक्ष्मी जोग, इसमें शिव जोग, इसमें बहुत ही शुभ जोग जैसे अनंत जोग बन रहे हैं। इस मौके को जाने अगर आपने दे दिया तो आप बहुत कुछ खो देंगे। अगर आप चाहते हैं कि लक्ष्मी जी की कृपा आप पर हो, धन की वर्षा आप पर हो, ये प्राचीन काल से ये जो महा उपाय है जिसको करने से माँ लक्ष्मी का भरपूर आशीर्वाद मिलता है। ये उपाय ऐसा नहीं है, ये तंत्र शास्त्र के से निकला हुआ उपाय है, इसलिए प्राचीन काल से ही इसे किया जाता है। इसलिए प्रसिद्ध इस लौंग का उपाय जरूर करें। ये उपाय तंत्र शास्त्र, ज्योतिष शास्त्रों में लिखा हुआ है। ये उपाय आपके जन्म जन्म की गरीबी को जड़ से खत्म करता है। आपकी जो भी परेशानी हो, आपके रुके हुए काम हो, रोग, कष्ट, आर्थिक स्थिति अगर आपकी खराब है, अगर आप कर्जे में डूबे हुए हैं तो सब आपका खत्म हो जाएगा। आपके रास्ते अपने आप खुलना शुरू हो जाएंगे। ये उपाय अगर आप शुभ मुहूर्त में और जैसे विधि पूर्वक शास्त्रों में लिखा है, तंत्र शास्त्रों के अनुसार जैसा लिखा है वैसा आप करेंगे तो आपके जीवन में जो धन आने के रास्ते बंद हुए थे वो सब रास्ते खुल जाएंगे, पूरी तरह से खुल जाएंगे। और साथ ही भगवान विष्णु जी की, माता लक्ष्मी जी की और भोलेनाथ जी की कृपा आप पर होगी। ये उपाय करने से राहु अगर आपका खराब है, केतु खराब है, शनि की शाश्वती आप पर चल रही है या फिर गुरु की दशा आप पर खराब है, ऐसे अनंत जो ग्रह हैं जिसकी वजह से नौ ग्रहों की स्थिति अगर आपके कारण किसी भी तरह आपकी खराब है, जिसके कारण आपके कार्य नहीं हो रहे हैं, आप आर्थिक स्थिति से जो है वो जूझ रहे हैं, आपकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो चुकी है, तो आपको इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए। वो भी kartikpurnima के दिन बहुत ही बड़ा महान जोग बन रहा है। इससे होगा क्या कि आपका रुका हुआ आपको पैसा मिल जाएगा। अगर आप कर्ज में डूबे हो तो वो आपको कर्ज आपका खत्म हो जाएगा। आर्थिक तंगी आपको है तो वो खत्म हो जाएगी। धन की वर्षा आप पर होना शुरू हो जाएगी। अगर नौकरी की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको नौकरी मिल जाएगी। बिजनेस करना चाहते हैं तो आपका बिजनेस जो है अच्छा चल पड़ेगा। रोग से ग्रसित हैं तो आपका रोग खत्म हो जाएगा। इस उपाय करने से जो आपकी इच्छा है वो आपकी पूरी हो जाती है। इस उपाय को अगर आप विधि विधान से करते हैं, आपको करना क्या है, इस लौंग के उपाय को करने से लक्ष्मी, विष्णु भगवान और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद एक साथ मिलता है। क्योंकि लौंग का उपाय जब पूजा में किया जाता है तो ये तुरंत भगवान का आशीर्वाद आपको मिलना शुरू हो जाता है, क्योंकि लौंग में माता लक्ष्मी जी के दिव्य शक्तियों का वास होता है। 27 नवंबर को kartikpurnima में जो महाजोग बन रहा है उसमें ये laung upay आपको ज़रूर करना है, सही मुहूर्त में करना है। आपको क्या करना है, सूर्य अस्त से पहले ही ये उपाय करना है और आपको साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर नहा धोकर एक तांबे के लोटे में साफ़ पानी भर के उसमें गंगा जल हल्का सा डाल दें, थोड़ा सा उस जल में चार लौंग आपको डाल देनी है। ध्यान रहे ये लौंग पूरे होने चाहिए, खंडित नहीं होने चाहिए। और मंदिर जाना है आपको और शिवलिंग पर ये जल अर्पित करना है और 108 बार ओम नमः शिवाय का जाप आपको करना है। उत्तर की तरफ आपका मुंह होना चाहिए और ये करके आपको अपनी कामना बोलनी है, जो भी आपकी इच्छा है। ये उपाय kartikpurnima में आपको ज़रूर करना है। इससे महालक्ष्मी जी, विष्णु जी और भोलेनाथ जी की उसी समय पर कृपा जो है आप पर मिलना शुरू हो जाती है, क्योंकि kartikpurnima वाले दिन भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों के हर इच्छा को पूर्ण करते हैं। इसलिए ये उपाय आप ज़रूर करें। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा।